तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताना हूँ samsung की जो क्लॉक ऐप होती है दोस्तों के अंदर, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ कमाल के नए फीचर ऐड ऑन किए गए हैं। क्या ये नए फीचर है, कैसे उसको यूज करेंगे, आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि उन्होंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung clock app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको नया अपडेट मिल रहा होगा क्लॉक ऐप में। यहाँ पर आप देखेंगे इस ऐप को कब, वर्जन को कब रोल आउट किया गया है, जिसका वर्जन नंबर है 12.2.05.19 और जिसको रोल आउट किया गया है 4 जनवरी, मतलब 2 दिन पहले उसको रोल आउट किया गया है, जिसका अपडेट साइज है 25.64 MB का। यहाँ पर आप देखेंगे ये नए फीचर यहाँ पर ऐड ऑन किए गए, इंप्रूव किया गया जो विजार्ड्स का फॉन्ट स्टाइल और बैकग्राउंड कलर को इंप्रूव किया गया है। Tapping the timer and notification popup ends that timer, ये जो आप मिनी टाइमर यूज करते हैं उस पर यहाँ पर चेंजेस किए गए हैं काफ़ी सारे। तो आगे आपको बताने वाला हूँ, तो पहले कर लेते हैं इसको अपडेट, फिर देखते हैं। तो फाइनली यहाँ पर हो चुका है वो अपडेट। दोस्तों अपडेट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला जो फीचर दिया गया है improve wizards from style and background colour का जो विजार्ड्स है उसको यहाँ पर इंप्रूव किया गया है। आप देखते हैं इसको लगा के, तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन पे मैंने टैप करा, टैप करने के बाद मैं आ गया विजार्ड्स पे। विजार्ड्स पे आने के बाद मैं आ गया क्लॉक पे। आप देखेंगे यहाँ पर कुछ फॉन्ट्स में और कुछ बैकग्राउंड में कलर में यहाँ पर चेंजेस किया जो कि काफ़ी खास नहीं है। तो ये जी है मेन चीज़ यहाँ पर की क्या की गई है जो कि है मिनी टाइमर को लेके। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद जब भी हम किसी पे टाइमर लगाते थे, आपको पता है कि हम मैक्सिमम 20 टाइमर को यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे कि आप देखे होंगे मैंने यहाँ पर टाइमर लगा दिए फटाफट, मैंने यहाँ पर 4-5 यहाँ पर टाइमर लगा दिया। आप देख रहे होंगे ये टाइमर मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं फटाफट 5 टाइमर। और अगर मैं यहाँ से बैक करूंगा तो यहाँ पर ये मिनी में आ जाता था, बट जो पहले वाला वर्जन है उसमें अलग मिनी में आता था, अब यहाँ पर अलग मिनी भी आ रहा है। तो सबसे पहला जो चेंजेस यहाँ पर दिया गया है कि अब यहाँ पर आप शिफ्ट कर सकते हैं, कितने भी यहाँ पर आपके टाइमर चल रहे हैं तो आप यहाँ पर अप डाउन कर सकते हैं। ये फीचर यहाँ पर सबसे पहला जो नया चेंजेस दिया गया है ये यहाँ पर चेंजेस दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड चेंज दिया गया है वो ये कि यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ से भी आप डिलीट कर सकते हैं किसी भी रिमाइंडर को। मान लो आपने 4-5 लगा के रखे कि 4-5 अगर आपने टाइमर लगा रखे हैं, किसी एक टाइमर को आपको डिलीट करना है तो आप यहाँ से इजीली डिलीट आउट कर सकते हैं। पहले वाले में आपको मिनी में ऑप्शन नहीं होता था, आपको यहाँ पर टैप करके टैप करके फुल स्क्रीन में जाना होता था, फिर आप यहाँ जाके डिलीट कर पा सकते हैं। बट यहाँ पर आपको मिनी में ही डिलीट करने का ऑप्शन यहाँ पर दे दिया गया है। तो सेकंड जो चेंजेस दिया गया है टाइमर में ये किया गया है।
तो थर्ड चेंजेस दोस्तों ये दिया गया है, यहाँ पर आप देखेंगे अगर मिनी पे अगर आप चला रहे हो और वहाँ पर कोई टाइमर एक्सपायर होता था या टाइमर ओवर होता था, होता क्या था वो सारे टाइमर वहाँ पर ख़त्म हो जाते थे। बट
बट इसमें ऐसा नहीं होगा, जो डिसमिस हुआ है सिर्फ वही हटेगा, बाकी आपके कंटिन्यू में यहाँ पर चलते रहेंगे। तो यहाँ पर थर्ड चेंजेस ये किया गया है। काफ़ी अच्छा है कि होता ही था कि नहीं तो हमने हमारा आपने 4-5 टाइमर लगा के रखें, एक टाइमर आउट हुआ तो ऑटोमेटिक मिनी स्टोर से सारे हट जाते हैं। ऐसा नहीं होगा। अब जो जो जिसका टाइम आउट हो गया है बस वही हटेगा, बाकी आपके कंटिन्यू में चलते रहेंगे। उसके बाद दोस्तों लास्ट जो फीचर इसमें एड ऑन किया गया है वो ये है कि डिलीट का जो एनिमेशन है यहाँ पर काफ़ी अच्छा कर दिया। अगर आप किसी भी एक को डिलीट करते हैं तो पहले आपको कोई एनिमेशन नहीं आता था, बट अब यहाँ पर आपको एक एनिमेशन दे दिया गया है। तो यहाँ पर ये फोर चेंजेस किया गया है। दोस्तों यही नया अपडेट था और यही नए चेंजेस किए गए हैं सैमसंग क्लॉक ऐप में। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मेरी वीडियो में क्या कमी है। और अगर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊँ या कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम भी कर सकते हैं। और दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार Subscribe जरूर कर लिया करो और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दिया करो। तो thank you दोस्तों, और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।